Hello students, welcome back to my channel Sukriti Edutech. आज के इस वीडियो में हम एप्टीट्यूड पार्ट को कवर करेंगे और उस पार्ट में हम Alphabet Test के बारे में पढ़ेंगे। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको इस टॉपिक से एक क्वेश्चन मैथ्स ओलंपियाड में जरूर मिलता है। तो क्वेश्चंस को हम देखते हैं। Arrange the letters to form a meaningful word. In letters को हमें according to the numbers arrange करना है और एक मीनिंगफुल वर्ड को फॉर्म करना है। तो स्टार्ट करते हैं। I would like to suggest you कि आप सबसे पहले इसमें थ्री नंबर्स को लेटर्स के अकॉर्डिंग अरेंज करें। फाइव टू फोर है तो इसमें जो लेटर्स आएंगे उनको हम सबसे पहले थ्री थ्री नंबर्स के अकॉर्डिंग लेटर्स अरेंज करेंगे। इतने में ही हमें एक मीनिंगफुल वर्ड के बारे में पता लग जाता है, टाइम भी सेव होगा। तो हम उसी तरह से करते हैं। थ्री टू सेवन, तो थर्ड पोजीशन पर जो हमारा नंबर है, थर्ड पोजीशन पे लेटर है वो एन है, सेकंड पोजीशन पे टी है और सेवन्थ पोजीशन पर ई है। सिक्स फाइव वन, तो सिक्स पोजीशन पे जो हमारा लेटर है वो टी है और फिफ्थ पोजीशन पर एस है और फर्स्ट पोजीशन पर डी है। फाइव सिक्स फोर का पोजीशन ले लेते हैं तो फिफ्थ पोजीशन पर जो है हमारा एस है और सिक्स पोजीशन पर टी है और फोर्थ पोजीशन पर यू है। अभी हम एक एक नंबर के अकॉर्डिंग लेटर और ले लेते हैं so that we can frame our meaningful word. तो इधर थर्ड पोजीशन पर जो हम लेते हैं तो थर्ड पोजीशन पर हमारा एन है और यहाँ पर थर्ड पोजीशन पर ये भी एन है, फर्स्ट पोजीशन पर डी है और here first position D है। Now you can see that T S D N, इसमें कोई भी मीनिंगफुल वर्ड फॉर्म नहीं हो रहा है तो इस ऑप्शन को हम हटा देते हैं। एन टी ई डी से भी कोई भी मीनिंगफुल वर्ड नहीं फॉर्म हो रहा है, इसको भी हम हटा देते हैं। Now I will try to do with option A, S T U N, and the second letter here is S T U N and the second letter is T. So here seventh letter is E. Now I think this can be the meaningful word. तो इसको मैं complete करती हूँ। थर्ड पोजीशन पर N है और सेकंड पोजीशन पर T. S T U D E N T, student is my meaningful word. तो इस तरह से हमें अपना एक मीनिंगफुल वर्ड मिल जाता है। तो इसमें हमारी ट्रिक यही रहेगी, सबसे पहले हम अपने थ्री शुरू के थ्री नंबर्स के अकॉर्डिंग लेटर्स को अरेंज करेंगे और उसके बाद हम एक मीनिंगफुल वर्ड को फॉर्म करेंगे।
Let us do the second question. Six two three. Six two three को जब हम अरेंज करते हैं तो ये E D and Z, and after that three one two को जब हम फॉर्म करते हैं तो थ्री वन टू के according is G A D and the three one four is G A and the three one four here is also G A R. E D G से मुझे नहीं लगता कोई भी मीनिंगफुल वर्ड फॉर्म हो रहा है, तो इसको हम हटा देंगे, जी ए डी को भी हटाएंगे, जी ए आर से हम कंटिन्यू कर सकते हैं। तो सेकंड लेटर देखेंगे यहाँ पर क्या है, यहाँ पर डी है और यहाँ पर फोर्थ फिफ्थ पोजीशन पर जो है वो हमारा एन है। So I will complete this option C G A R D E because six position पर हमारा ई है और फिफ्थ पोजीशन पर एन है। आई मुझे अपना एक मीनिंगफुल वर्ड मिल गया है गार्डन। इन this way हम अरेंज करके अपने एक मीनिंगफुल वर्ड को फॉर्म कर सकते हैं। हम थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, five two six. Five two six को जब हम अरेंज करते हैं तो फिफ्थ पोजीशन पर सी है, सेकंड पोजीशन पर ओ है और सिक्स्थ पोजीशन पर एन है। In the same way five two six इधर भी है तो फिफ्थ पोजीशन पर सी है, सेकंड पोजीशन पर ओ है और सिक्स्थ पोजीशन पर एन है। फाइव थ्री टू का पोजीशन जब हम देखते हैं तो इसमें फिफ्थ पोजीशन पर तो सी है, थर्ड पोजीशन पर टी है और सेकंड पोजीशन पर ओ है। लास्ट वन सेकंड पोजीशन पर हमारा ओ, फिफ्थ पोजीशन पर सी एंड फोर्थ पोजीशन पर आर है। तो इस तरह से जब हम देखते हैं तो सी टी ओ से मुझे कोई मीनिंगफुल वर्ड नहीं दिखता है तो मैं इसको हटा देती हूँ और ओ सी आर ऑप्शन को भी मैं हटाऊंगी। I will continue with C O M. तो सी ओ एम के बाद में जब एट पोजीशन पर हम देखते हैं तो एट पोजीशन पर यहाँ पर यू है और यहाँ पर फर्स्ट पोजीशन पर पी है। तो I will continue with the option B. तो एट्थ पोजीशन पर यू है, थर्ड पोजीशन पर टी है, सेवेंथ पोजीशन पर ई है और फोर्थ पोजीशन पर आर है और मुझे अपना मीनिंगफुल वर्ड मिल गया है that is computer. इस तरह से आप फॉर्म कर सकते हैं और आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपने लेटर्स को अरेंज करके मीनिंगफुल वर्ड को भी फॉर्म कर सकते हैं। तो आइए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में two five four first three letters की पोजीशन ही लेते हैं। सेकंड पोजीशन पर हमारा एम है और फिफ्थ पोजीशन पर ए है, फोर्थ पोजीशन पर सी है। अगर हम इधर देखें तो टी टू फाइव फोर की पोजीशन है तो हम लिख लेते हैं M A C and three one six की पोजीशन भी ऐसे ही है एच ई एन, उसको भी हम लिख लेते हैं और थ्री वन सेवन जो है उसकी भी पोजीशन हम लिख लेते हैं एच ई आई। अभी हम अपने फर्स्ट ऑप्शन ए के साथ इसको कंप्लीट करते हैं तो थर्ड लेटर जो है that is H and here also third letter is H. Again I will continue with the option A and option B. तो सेवेंथ पोजीशन पर जो हमारा लेटर है इधर आई है एंड इधर first that is E.
Then I will continue with these two options. मुझे इन ऑप्शन से कोई भी मीनिंगफुल वर्ड नहीं मिल रहा है तो हम इन दोनों ऑप्शंस को हटा देते हैं और ऑप्शन ए और ऑप्शन बी के साथ हम कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पर जो हमें फिफ्थ लेटर मिला है इसमें सिक्स पोजीशन पर जो लेटर है उसमें एन है एंड फर्स्ट पोजीशन पर ई है और सिक्स पोजीशन पर यहाँ भी एन है और इसमें सेवेंथ पोजीशन का ई है। तो हमें अपना एक मीनिंगफुल वर्ड मशीन मिल गया है। तो machine is a meaningful word और option A is my correct answer. In this way आप प्रैक्टिस करके अपने लेटर्स को फॉर्म कर अरेंज करके न्यू वर्ड बना सकते हैं। Now five four two, again हम थ्री लेटर्स लेंगे। तो फाइव फोर टू को जब हम लेते हैं और अरेंज करते हैं तो फिफ्थ पोजीशन पर ओ है, फोर्थ पोजीशन पर आर है और सेकंड पोजीशन पर ए है। थ्री टू वन का जब हम अरेंजमेंट देखते हैं तो ये हमारा थ्री टू वन पर है सी और ये है हमारा ए और ये है टी। इसी तरह से थ्री टू फोर को जब हम अरेंज करते हैं तो थर्ड पोजीशन पर सी है, सेकंड पोजीशन पर ए है और फोर्थ पोजीशन पर आर है। टू वन फाइव का पोजीशन देखते हैं तो सेकंड पोजीशन पर ए है और फर्स्ट पोजीशन पर टी है और फिफ्थ पोजीशन पर ओ है। तो इस तरह से हम उसको अरेंज करते हैं। अभी हम देखेंगे ओ आर ए से मुझे कोई मीनिंगफुल वर्ड नहीं मिलता, ए टी ओ से भी नहीं मिलता, but I can continue with C A R and C A T. So I will go with option C first and the sixth letter here is R and fifth letter is O and the first letter is T. मुझे अपना एक मीनिंगफुल वर्ड कैरेट मिल गया है। तो in this way option C is correct. Now move to the next question. I will arrange the um, first um, options letters one four seven. Accordingly I will arrange the letters. So first letter is M and uh, fourth position पर E है हमारा and seventh position पर N है और इसमें भी सेम है फर्स्ट फोर्थ सेवन तो M E N है इसमें। एंड आफ्टर that हम देखेंगे वन फोर थ्री पोजीशंस पर तो one four position first position पर M है, फोर्थ पोजीशन पर E है और थर्ड पोजीशन पर जो हमारा है वो हमारा D है। Here one four three का पोजीशन M E और D है इस तरह से। तो अभी हम इसमें एक एक लेटर के अकॉर्डिंग एक एक नंबर के अकॉर्डिंग लेटर्स और अरेंज करते हैं और हम इसको ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो फिफ्थ पोजीशन पर जो हमारा है वो E है, इसमें एट्थ पोजीशन के अकॉर्डिंग है तो वो C है, यहाँ पर सेवेंथ पोजीशन के अकॉर्डिंग है तो वो सेवेंथ पोजीशन पर N है एंड सेकंड पोजीशन पर यहाँ पर हमारे पास D है।
यहाँ पर सेकंड पोजीशन पर डी है, सॉरी I है। तो इस तरह से हम अरेंज करेंगे। अभी हमें एम ई एन ई के अकॉर्डिंग कोई वर्ड नहीं मिल रहा है, एम ई एन सी के अकॉर्डिंग भी नहीं मिल रहा है और एम ई डी एन के अकॉर्डिंग भी नहीं मिल रहा है। I will continue with the option D क्योंकि इसमें ही मुझे शायद एक मीनिंगफुल वर्ड मिलेगा। एट्थ पोजीशन पर सी है और सिक्स्थ पोजीशन पर जो हमारा आई है, सेवेंथ पोजीशन पर एन है और फिफ्थ पोजीशन पर ई है। इस तरह से हमारा एक मीनिंगफुल वर्ड निकल के आता है, that is medicine. तो इन this way हम अपने लेटर्स को अरेंज करके एक मीनिंगफुल वर्ड बना सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में एक लास्ट ऑप्शंस मैं आपके साथ करूंगी और ये एट एंड नाइन्थ मैं आप लोगों के लिए सॉल्व करने के लिए छोड़ूंगी। आप इसमें एक मीनिंगफुल लेटर्स को अरेंज करके एक मीनिंगफुल वर्ड बनाइए और कमेंट बॉक्स में मुझे लिखिए। सेवेंथ क्वेश्चन को मैं सॉल्व करती हूँ एक बार आपके इजीनेस uh, के लिए। सेवन थ्री टू को जब हम अरेंज करते हैं, सेवन थ्री टू, तो सेवेंथ पोजीशन पर हमारा एन है, थर्ड पोजीशन पर ओ है, सेकंड पोजीशन पर ए है। इसी तरह जब हम फोर टू थ्री की पोजीशन देखते हैं तो फोर्थ पोजीशन पर सी है और सेकंड पोजीशन पर ए है और थर्ड पोजीशन पर हमारा ओ है। फोर टू वन का पोजीशन देखते हैं तो फोर्थ पोजीशन पर हमारा सी है, सेकंड पोजीशन पर ए है और फर्स्ट पोजीशन पर आर है। और लास्ट ऑप्शन में हम देखते हैं कि सिक्स पोजीशन पर हमारा ओ है और फिफ्थ पोजीशन पर हमारा टी है और थर्ड पोजीशन पर ओ है। N O A, I don't think कि इससे कोई एक मीनिंगफुल मैं वर्ड बना सकती हूँ। सी ए ओ से भी नहीं बना सकती, ओ टी ओ से भी नहीं बना सकती। I will continue with the option C. देखते हैं कि इससे कोई मीनिंगफुल वर्ड बनता है या नहीं। तो फिफ्थ पोजीशन पर हमारा टी है और सिक्स पोजीशन पर ओ, थर्ड पोजीशन पर ओ है और सेवेंथ पोजीशन पे हमारा एन। इस तरह से मुझे एक अपना मीनिंगफुल वर्ड मिल गया है कार्टून। तो इन this way हम लेटर्स को अरेंज करते हैं नंबर्स के अकॉर्डिंग और अपनी मीनिंगफुल वर्ड पता करते हैं। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप मुझे इन क्वेश्चंस के आंसर्स जरूर देंगे कमेंट बॉक्स में। If you like my video, please like, share and subscribe. We'll meet you in the next video with a new topic. Thank you so much.